बैंक के साथ एक credit card Apply करने के लिए आपको सबसे पहले हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में H D F C credit card apply का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना कंप्लीट मोबाइल नंबर इस वाले बॉक्स में भर देना है, जो भी आप credit card से लिंक करवाना चाहते हैं। और उसके नीचे यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर इन बॉक्सेस में डाल देना है और नीचे आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अगले पेज में आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस वाले ओटीपी को आप इस बॉक्स में डालेंगे और नीचे आप व्यू द बेस्ट कार्ड पे क्लिक करेंगे। अगले पेज में credit card लेने के लिए आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करना होगा। जैसे कि सबसे पहले आपको नेम फिल करना है, तो अपने नाम का फर्स्ट नेम आप यहाँ पर डालेंगे, मिडिल नेम यहाँ पर डालेंगे और अपने नाम का लास्ट नेम आप यहाँ पर डालेंगे। सपोज कि आपका नाम शिव कुमार पांडे है तो शिव आप फर्स्ट नेम में डालेंगे, कुमार मिडिल नेम में और लास्ट नेम में आप पांडे भर देंगे। वहीं अगर आपका मिडिल नेम नहीं है तो आप फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल सकते हैं, मिडिल नेम को छोड़ सकते हैं। इसके नीचे आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है, आप मेल है कि फीमेल है, अपना जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। फिर नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर भरना होगा, तो आपका जो जन्म तिथि है उसका डेट आप इस वाले बॉक्स में भरेंगे, महीना यानी मंथ इस वाले बॉक्स में और ईयर आप इस वाले बॉक्स में फिल कर देंगे। उसके नीचे यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट ईमेल आईडी भरना होगा पर्सनल, और उसके नीचे आपको यहाँ पर योर एम्प्लॉयमेंट टाइप का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट बटन पे क्लिक करेंगे। आप किस तरीके का एम्प्लॉयमेंट करते हैं आपको यहाँ पर बताना है। आप salaried पर्सन है, कोई बिजनेस करते हैं तो Self-employed को सेलेक्ट करेंगे। स्टूडेंट, हाउस वाइफ और रिटायर्ड पर्सन का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है, तो अपने हिसाब से आप यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अब अगर आप salaried या फिर Self-employed सेलेक्ट करते हैं तो नीचे यहाँ पर आपसे कंपनी का नाम मांगा जाएगा। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो अपने कंपनी का नाम यहाँ पर आप फिल करेंगे, या फिर अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो अपने कंपनी का नाम यहाँ पर आप फिल करेंगे। अगर लिस्ट में आपकी कंपनी का नाम आ जाता है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर नई लिस्ट में नाम आता है तो बगल में आपको अदर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपने कंपनी का कंप्लीट नेम डाल देना है। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो आप अपने बिजनेस का कंप्लीट नेम यहाँ पर भर दीजिएगा। उसके नीचे यहाँ पर आपको योर करंट डेस्टिनेशन का ऑप्शन मिलता है। अगर आप कोई जॉब करते हैं तो अपने पोस्ट का नाम कंप्लीट यहाँ पर भर देंगे। वहीं अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो आप ऑनर है बिजनेस के या फिर पार्टनरशिप में है तो यहाँ पर वो चीज़ आप फिल कर देंगे। उसके नीचे यहाँ पर आपसे आपका जीएसटी नंबर और वर्क ईमेल एड्रेस मांगा जाता है, तो इसे खाली छोड़ देंगे और सबसे नीचे स्क्रॉल करके आएंगे। यहाँ पर आपसे आपका मेलिंग एड्रेस मांगा जाता है यानी कम्युनिकेशन एड्रेस मांगा जाता है, तो यहाँ पर आपको एंटर मैनुअली का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है अपना कंप्लीट आप एड्रेस भरेंगे। ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर जो भी एड्रेस आप भरेंगे इसी वाले एड्रेस पे जो है आपका credit card भेजा जाएगा। तो यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में अपना कंप्लीट एड्रेस भर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपने एरिया का पॉपुलर जगह लैंडमार्क भर देना है, अपना पिन कोड यहाँ पर भरेंगे, अपना सिटी यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, स्टेट सेलेक्ट करेंगे। फिर रेसिडेंशियल टाइप पे आप क्लिक करके बताएंगे कि आपका जो घर है वो खुद का है या फिर हॉस्टल है या फिर रेंट पे है। अब यहाँ पर नीचे आपसे पूछा जाता है कि आपका जो परमानेंट एड्रेस है यानी आधार कार्ड वाला एड्रेस, अगर यही वाला एड्रेस है तो आप यहाँ पर यस बटन पर टिक रहने देंगे। अगर कोई दूसरा एड्रेस है तो आप यहाँ पर एक बार क्लिक करके नो कर लेंगे और नीचे जो है कंप्लीट आपको एड्रेस भरना होगा, तो फिर से एंटर मैनुअल वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो है कंप्लीट अपना आधार कार्ड वाला एड्रेस आप फिल कर देंगे परमानेंट एड्रेस में।
इन सभी एड्रेस को फिल करने के बाद यहाँ पर जो है चेक बेस्ट ऑफर पे क्लिक करेंगे। दोस्तों, अब अगर आप एच बैंक के credit card के लिए एलिजिबल होंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। एच बैंक आपको बहुत सारे टाइप्स के credit card ऑफर करता है, जैसे कि money back plus credit card, Regalia credit card, Millennia credit card. तो आप जितने भी क्रेडिट कार्ड्स के लिए एलिजिबल होंगे सभी credit card आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ से आपको बेसिकली आप जो भी credit card लेना चाहते हैं उस credit card को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। Credit card सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो credit card आप सेलेक्ट करेंगे उसके सारे डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो भी बेनिफिट्स हैं, चार्जेस हैं, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं अपने credit card का। अपने credit card को सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट वाले पेज में अब आपसे कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स मांगे जाएंगे। दोस्तों, वहाँ पर आपको कुछ एड्रेस वगैरह अपना भरना होगा और उसके बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो उसके अगले पेज में आपको एक रेफरेंस नंबर कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। इस रेफरेंस नंबर को आपको नोट करके रख लेना है और आपका credit card का एप्लीकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। अब आपको अपने credit card का वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना है तो आपको स्टार्ट वीडियो केवाईसी नाउ पे क्लिक करना होगा, जिसके बाद एक वीडियो कॉल इनके एजेंट के साथ कनेक्ट हो जाएगा। वहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड शो करना होगा, आपका सेल्फी खींचा जाएगा और आपको सिग्नेचर करके दिखाना होगा, जिसके बाद आपका वीडियो केवाईसी भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। अब अगर आपका CIBIL Score सही नहीं होगा तो आप इस credit card के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। इस केस में आपके सामने ऐसा पेज आएगा जहां पर आपके पास इनकम टैक्स रिटर्न होना चाहिए और उसके कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पर भरने होंगे। कम से कम आपका जो इनकम है वो छः लाख रुपए का होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा का इनकम टैक्स रिटर्न आपने फाइल किया है तो यहाँ पर जो है उसका अमाउंट जो है आप यहाँ पर भरेंगे और नीचे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। अब अगर आप credit card के लिए एलिजिबल होंगे तो आपको कार्ड शो कर दिया जाएगा, अगर नहीं होंगे तो डायरेक्टली आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आप एलिजिबल होंगे तो नेक्स्ट पेज में आपको अपने इनकम टैक्स रिटर्न का जो रिसिप्ट है उसे अपलोड करना होगा और उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा। दोस्तों, जैसे ही आपका credit card आपके घर के एड्रेस पे आ जाता है, देन आप अपने credit card के नंबर का यूज़ करके HDFC Bank के माई कार्ड के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करेंगे। एंड वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको जो प्रोसेस बताया कार्ड टू कार्ड इस credit card को लेने के लिए, सेम उसी प्रोसेस का यूज़ करके आप जो है HDFC Bank के upi rupaye credit card के लिए अप्लाई करेंगे एंड डेफिनेटली आपको ये credit card मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपको HDFC Bank का upi rupaye credit card लेने का जो भी तरीका है मैंने आपको बता दिया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।